दोस्तो अगर फोन का प्रोसेसर वीक है तो ऐसे में आप अपने फोन में कितनी भी सेटिंग कर लोगे, कितनी भी ट्रिक लगा लोगे, आपके फोन में अच्छी गेमिंग प्रोपोमेंस नहीं मिलेगी लेकिन अगर आप अपने phone के processor को strong बना दोगे तो आप easily दोस्तों बड़े से बड़े game को भी smooth खेल पाओगे आज दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने phone के processor को strong करोगे यानि कि दोस्तों एक heavy performance वाला processor कैसे करोगे आज की sub video में गाईस मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ तो उसके लिए बस आपको करना क्या है इस sub video को like करना है चैनल को subscribe करना है and continue गाईसी sub video को देखते रहना है दोस्तों किसी भी phone की processor को strong बनाने के लिए सिप आपको दो चीज़े करनी होगी एक तो आपको अपने phone में setting करना होगा and दूसरा दोस्तों आपको अपने phone में छोटी सी app को install करके activate करना होगा ये दो चीज़े अगर आप कर लोगे तो आपके phone का processor बहुत ही ज्यादा strong हो जाएगा बड़े से बड़े game को आप easily अपने phone में खेल पाओगे ओभी smooth तो उसके लिए आपको खरना क्या होगा सबसेट पहले दोस्तों आपको एक छोटी सी app मैंने बोला ना install करना पड़ेगा ये वाली अब इसे आप कैसे डाउनलोड करोगे हो सब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उसकी tension मतलो अब इसे डाउनलोड करने बाद ना दोस्तों आपको यहाँ पर arrow के उपर क्लिक करना है इसके उपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको speed उसके बाद battery stock and यहाँ पर extreme boost आपको अलग-अलग mode दिये करें ठीक है यह जो application है यह rooted device and non-rooted दोनों के लिए काम करती है तो यह मत सुचना यह सिफ rooted के लिए है पहले मैं आपको बता दू तो यहाँ पर आने बाद simply दुस्तों आपको speed के उपर क्लिक करना है और यहाँ से दुस्तों आपको इसे कर देना है activate यहाँ पर आपको permission देना है yes के उपर आपको click करना है और कुछी type का यह process लेगा तो आपको डरना नहीं है यह दोस्तों इसका बोल सकतो न थीम है तो इससे आपको होने देना है थोड़ा सापको यहाँ पर इंतजार कर लेना है and guys यहाँ पर आप देख सकतो ऐसा success लिख कि आपके फोन का speed कितना जादा increase हो गया है क्योंकि दोस्तों आपने यहाँ से जो है इसकी जो speed उससे आपने increase करिया है और दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपके फोन की battery भी बहुत जली खतम हो जाती है तो ऐसे में दोस्तों आपको यहाँ पर बैटरी का option मिलता है जि फोड़ा सा वेड करना है थोड़ा सा जैसे आप वेड करते हो यह भी success हो जाता है आप यहाँ पर देख सकते हो तो आपको बस यहाँ पर touch कर देना है और आप बैक आजाओगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको यह दोनों चीज़े करनी है यह rooted और non-rooted दोनों के लिए काम कर करता है इस application को download करने के लिए link आपको description में मैं दे दूंगा अब यहाँ सापको back आना है अब दोस्तों आपको अपने phone में एक last चीज़ करनी है वो है दोस्तों आपके phone की setting उसे करने के बाद आपके phone का जो processor हो बहुत ही ज़्यादा ही strong हो जाएगा तो उसके लिए simply दोस्त आपको यह arrow के उपर click करना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा developer option यह जो setting होती है ना दोस्तों सभी device में होती है चाहे आपके पास महेंगी phone हो या फिर सबस्ते सभी phone में यह setting आपको मिल जाती है अगर आपके phone में developer option on नहीं है तो आपको बत fault सभी phone में आजकल आ रहा है अगर आपके phone में नहीं है तो आपको अपने phone को update कर लेना है क्योंकि दोस्तों यह अभी experimental mode में चल रहा है मतलब कि धीरे धीरे सभी phone में आ रहा है तो हो सकता है कई phone में यह आपको ना देखने को मिले लेकिन अगर आपके phone में यह है तो इसे आ आपको बस on कर दिना है जैसे आप इसे on कर दोगे आपके फोन का जो hardware है hardware मतलब वही आपका प्रोसेसर जो है वो और ज्यादा बूश्ट हो जाएगा यानि कि सूपर बूश्ट मोड में चला जाएगा ऐसे में दोस्तों आपका जो प्रोसेसर होगा ना वो बहुत ही heavy performance करने के लिए तैयार हो जाता है यानि कि दोस्तों अब आप अपने फोन में न यह जो आप बड़े से बड़े गेम देख रहे हो जैसे कि Free Fire, Call of Duty, ZMI इन सब चीजों को अगर आप खेलोगे तो एकदम स्मूद एक्स्पिरेंस मिलेगा एकदम अच्छे से यह गेम चलेंगे अच्छ लिए बेख दो बहत खकी हो掉 में अब टने आप टाम को ऑना क्या देख खेनाक से यह जएग 잡ाना को अपने और प्सक्र एकदम से लोगड़े इन से विसमी झाल झाल